हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। फिर से आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel solution by Amit. Clear concept clear exam. तो आज का टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आज हम लोग बात करने वाले हैं D.Pharma के बारे में। D.Pharma यानी डिप्लोमा इन फार्मेसी, ये क्या होता है, कौन सा कोर्स होता है, इस कोर्स के साथ ही साथ हम लोग क्या सीख सकते हैं, इस कोर्स के अंदर हमें क्या पढ़ने को मिलता है, ये कितने टाइम के लिए होता है, तो ये सारी चीज़ें बिना डाउट के आज हम लोग बात करने वाले हैं। तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जो फार्मेसी में अपना career बनाना चाहते हैं, जो डिप्लोमा करना चाहते हैं, उनके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो आप जो भी लोग, जो स्टूडेंट्स अभी इंटर करके डिप्लोमा करना चाहते हैं फार्मेसी का, ठीक है, या जो इंटर कर चुके हैं लेकिन अब फिर से डिप्लोमा में एडमिशन लेना चाहते हैं, तो वो सारी आपको जितने भी सब्जेक्ट हैं उन सब्जेक्ट के बारे में क्या-क्या पढ़ना है, कौन से तरीके से ये कोर्स होता है, कितने समय का होता है, सारी चीज़ों की जानकारी इस वीडियो में आपको देंगे। तो चलिए बने रहिए लास्ट तक, बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे डिप्लोमा के सिलेबस की। सिलेबस यानी वो एक लिखित पत्र जिसमें सारे विषयों का निचोड़ होता है या सारे विषयों की सूची होती है। तो हम सिलेबस देखेंगे D.Pharma का। D.Pharma का सिलेबस तो कहाँ से स्टार्ट होता है, तो सबसे पहले देखिए आपकी स्क्रीन पे है ordinance scheme and syllabus for diploma in pharmacy, ठीक है। तो ये जो डिप्लोमा इन फार्मेसी का है, डिप्लोमा इन फार्मेसी का है, इसकी सिलेबस, इसके ऑर्डिनेंस एंड स्कीम के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले क्या है, कोर्स का जो टाइटल है वो है आपका डिप्लोमा इन फार्मेसी, ठीक है। एब्रीवेशन यानी ये किस लेवल पे होता है, तो ये डिप्लोमा होता है फार्मा का, तो इसको हम लोग एब्रीवेशन इसका है D.Pharm, ठीक है, P H A R M, D pharm बोलते हैं। टाइप ऑफ कोर्स, बहुत ही ध्यान से समझिएगा, टाइप ऑफ कोर्स, कोर्स किस टाइप का है, तो लिखा है अ 2 ईयर डिप्लोमा कोर्स, ये 2 साल का डिप्लोमा कोर्स होता है, ठीक है। इसके बाद देखिए पैटर्न पूछ रहा है, पैटर्न क्या होता है इसका, पैटर्न का मतलब एग्ज़ाम, जो इसका एग्ज़ाम है, अगर ये टू, टू ईयर का है तो इसका जो एग्ज़ाम दे रखा है वो कैसे होता है, तो इसका एग्ज़ाम जो है वो ईयरली होता है, मतलब एक ईयर में एक साल का एग्ज़ाम और दूसरे ईयर में दूसरे साल का एग्ज़ाम होता है। नेक्स्ट देखिए क्या लिखा हुआ है, अवार्डेड ऑफ द डिग्री, यानी कि आपकी डिग्री या फिर डिप्लोमा जो अवार्ड की जाती है उसका क्या प्रोसेस है।
जब आपने ये दो साल का कोर्स में एडमिशन लिया है तो इसके करने के बाद आपको जो डिग्री मिलनी है या डिप्लोमा मिलना है या ग्रीन बुक मिलनी है, जिसको हम लोग आम भाषा में लाइसेंस भी बोलते हैं, वो किस तरह से मिलना है। तो देखिए लिखा है diploma will be awarded for those passing in both the year as per rule and regulation. ये डिग्री उन लोगों को दी जाती है जो उन्होंने ये दो साल का कोर्स कंप्लीट किया है और वो पास हैं। ठीक है, पास होने का मतलब उनकी कोई भी बैक नहीं होनी चाहिए। अगर किसी सब्जेक्ट में उनकी बैक है तो वो क्लियर होनी चाहिए। इसके बाद देखिए क्या लिखा है, duration of the course. Duration of the course की बात करें तो ये कोर्स जो है ये मैं दो साल का एकेडमिक ईयर होता है और each academic year is separate over a period not less than 180 working days. ठीक है, 180 वर्किंग डेज, वर्किंग डेज मतलब 180 दिन इनकी जो क्लासेस है 180 दिन के अंदर में होनी चाहिए टोटल क्लासेस जो है। ठीक है, एक दिन में आपकी एक क्लास है तो 180 क्लासेस होनी चाहिए थ्योरी की बात करें। और अगर हम प्रैक्टिकल की बात करें 500 hour practical training separate over a period not less than three month. तो जो आपके प्रैक्टिकल हैं वो टोटल 500 आवर्स के होते हैं। ठीक है, अगर एक दिन में आपका थ्री इयर्स का प्रैक्टिकल है तो उस हिसाब से डिवाइड करेंगे इसको थ्री से। ठीक है, तो ये आवर्स यानी प्रैक्टिकल की बात कर रहे हैं, 500 आवर्स का आपका प्रैक्टिकल होना चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं क्या है एलिजिबिलिटी फॉर एडमिशन। एडमिशन के लिए क्या एलिजिबिलिटी है इसकी अगर हम बात करें तो जो कैंडिडेट हैं उनको क्या, सबसे पहली बात ये समझ लीजिए, दो पॉइंट्स दे रखे हैं, पूरा समझने की जरूरत नहीं है। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और एंड मैथमेटिक्स, इस स्ट्रीम से आपका ट्वेल्थ होना चाहिए। ठीक है, तो इंटरमीडिएट एग्जामिनेशन इन साइंस, ठीक है, साइंस का मतलब जो साइंस स्ट्रीम से है या बायो हो या मैथ हो, ठीक है, टेन प्लस टू में वो इसमें एडमिशन ले सकते हैं। दूसरा क्या है, pre degree examination. Pre degree examination का क्या सिस्टम है, एनी अदर क्वालिफिकेशन, कोई दूसरी क्वालिफिकेशन जो इस टेन प्लस टू की लेवल की हो और उसमें साइंस स्ट्रीम ना हो, लेकिन आर्ट और कॉमर्स वाले नहीं, फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया के द्वारा अप्रूव हो वो कोर्स, तब जाके वो इसमें एडमिशन ले सकते हैं। तो ये हो गया एलिजिबिलिटी ऑफ एडमिशन। या तो टेंथ में आपका टेंथ प्लस टू में साइंस या मैथ हो, या कोई एक ऐसा कोर्स हो जिसको पीसीआई ने अप्रूवल दे रखा हो। नेक्स्ट, अब ये बता रहे हैं एलिजिबिलिटी फॉर अपीयरिंग एग्जामिनेशन, ठीक है। एग्जामिनेशन में अपीयरिंग क्या है, एग्जामिनेशन बैठने का क्या क्राइटेरिया है, तो ये देखिए एग्जामिनेशन बैठने के लिए सबसे पहले क्या होना चाहिए, eligibility of appearing the exam diploma in pharmacy part 1 examination, only such candidate who produce certificate from the head of academic institution in which he or she has undergone the diploma in pharmacy first course in proof of his her having regulatory and satisfactory undergone। मतलब ये कह रहे हैं कि जिसने पार्ट 1 में एग्ज़ाम के लिए बैठने के लिए जो पार्ट 1 में उसने रेगुलर क्लासेस की हों, और ये रेगुलर क्लासेस कितनी होनी चाहिए, 75% से लेस नहीं होनी चाहिए, उनकी जो अटेंडेंस है 75% से कम नहीं होनी चाहिए, तब जाके वो फर्स्ट ईयर के एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल होंगे। और ये कैसे प्रूव होगा, ये प्रूव होगा product certificate from the head of the academic institution, यानी कि जो इंस्टीट्यूशन है उनके द्वारा आपको सर्टिफिकेट होगा या एक अटेंडेंस शीट होगी जिसमें आपको बताया जाएगा कि आपने 75% जो इनका मिनिमम है उतनी अटेंडेंस आपने करी है। ये हो गया फर्स्ट ईयर की। अब हम सेकेंड ईयर की बात करें, सेकेंड ईयर में तो इसमें वो उस कोर्स में सेकेंड ईयर में सेम प्रोसेस है, 75% से लेस नहीं होनी चाहिए। और ये कैसे एकेडमिक के द्वारा, इंस्टीट्यूशन के द्वारा आपको सर्टिफिकेट मिलेगा। ये दो चीज़ें करने के बाद फिर क्या हो सकता है, अगर 75% नहीं हुई तब क्या होगा, तब एक और प्रोसेस है, सी पॉइंट्स ध्यान से समझिएगा क्या कह रहा है। जो सी पॉइंट है आपका वो कह रहा है कि अगर किसी भी कैंडिडेट का 75% अटेंडेंस नहीं हो पाता है तो उस केस में क्या होगा, 10% का रिलैक्सेशन मिलेगा अगर वो मेडिकल सर्टिफिकेट लगाता है, ठीक है। अब वो मेडिकल सर्टिफिकेट कहाँ से होना चाहिए, government hospital, medical officer of government hospital से, तो वहाँ पे उसको 10% का रिलैक्सेशन मिल जाएगा अगर उसने 65 कर रखी है, 65% उसकी अटेंडेंस है, ठीक है, तो उसको 10% का ये बेनिफिट मिल जाएगा, ठीक है। इसके बाद और क्या हो सकता है, अगर उसने मेडिकल सर्टिफिकेट नहीं लगाया या वो बीमार नहीं था तब क्या होगा, तब 5% का रिलैक्सेशन मिल सकता है रिकमेंडेशन ऑफ डीन और फैकल्टी। जो उस कॉलेज के डीन हैं या फैकल्टी हैं उनका रिकमेंडेशन जाएगा किसको, वाइस चांसलर को, ये रिकमेंड करेंगे स्टूडेंट्स के लिए वाइस चांसलर को कि ये स्टूडेंट परफॉर्मेंस अच्छी करता है, बस किसी कारण से उसकी अटेंडेंस शॉर्ट रह गई है, 75 नहीं हो पाई है, तो उसको 5% का रिलैक्सेशन वाइस चांसलर के द्वारा मिलेगा। तो ये था पूरा अपीयरिंग ऑफ एग्जामिनेशन के एग्जाम में बैठने का क्या क्राइटेरिया है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, आपके सामने टेबल आ गई है। टेबल क्या है? कोर्स ऑफ स्टडी, यानी कि जो टेबल है फर्स्ट ईयर का और सेकेंड ईयर में आपको क्या-क्या पढ़ना है, क्या सब्जेक्ट होंगे, कितना टाइमिंग होगा। तो पहले हम बात करें फर्स्ट की, यानी पार्ट वन फर्स्ट ईयर की बात करें तो इसमें आपके जो सब्जेक्ट हैं उसका नाम है फार्मास्यूटिक्स फर्स्ट। देखिए यहाँ फर्स्ट लिखा हुआ है, ध्यान से समझिएगा सारी चीज़ें। ये फर्स्ट है फार्मास्यूटिक्स फर्स्ट। इसमें क्या होता है, इसमें आपको मेडिसिन बनाने का तरीका, मेडिसिन कैसे बनाई जाती है, टैबलेट फॉर्म हो, कैप्सूल फॉर्म हो, सिरप हो या कोई भी अदर फॉर्म जो मेडिकल लीगल है, वो सारी चीज़ें इसमें आपको तरीका और इसमें मशीनरी सिस्टम होता है, किस मशीन से कौन सी मेडिसिन तैयार की जाती है, कौन से इक्विपमेंट हम यूज़ करते हैं, वो सारी चीज़ें इसमें आपको बताई जाएगी। नेक्स्ट देखिए फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री। केमिस्ट्री यानी केमिकल्स की बात हो रही है, कौन से केमिकल्स हम यूज़ कर सकते हैं मेडिसिन बनाने में, कौन से केमिकल आपस में रिएक्ट कर रहे हैं। कुछ ऐसे केमिकल्स होते हैं जो इक्विपमेंट के साथ रिएक्ट करते हैं, कुछ इन्वायरमेंट कंडीशन मांगते हैं, तो ये सारी चीज़ें हम इसमें फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री फर्स्ट में पढ़ते हैं। नेक्स्ट आता है फार्माकोग्नोसी। फार्माकोग्नोसी जो है ये आपका क्रूड ड्रग यानी कि जो कच्चे ड्रग्स के बात करें, क्रूड ड्रग्स यानी जो प्लांट से हम ले रहे हैं या एनिमल से ले रहे हैं, कोई भी ऐसी मेडिसिन बनाने के लिए जो हम लोग सोर्स ले रहे हैं तो हमारा प्लांट्स होगा, एनिमल्स हो, टिश्यू हो सकते हैं, तो उनके बारे में। तो यहाँ कोग्नोसी में सिर्फ प्लांट्स के बारे में बात करते हैं। कोग्नोसी में सिर्फ प्लांट्स, कौन से पौधे हैं या कौन से पेड़ हैं जिनसे हम मेडिसिन निकाल सकते हैं और हम बना सकते हैं, तो यहाँ पे बात की जाएगी कोग्नोसी में। नेक्स्ट है आपका बायोकेमिस्ट्री एंड क्लिनिकल पैथोलॉजी। देखिए दो वर्ड है ये, बायो और केमिस्ट्री। बायो यानी कि आपका जो ह्यूमन बॉडी है और केमिस्ट्री यानी कि जो आपका केमिकल्स है, तो वो केमिकल बॉडी के अंदर किस तरह से वर्क करेगा, क्या-क्या उसमें चेंजेस आ सकते हैं, जैसे कि आपके हार्मोन्स हो गए, प्रोटीन्स हो गए, कार्बोहाइड्रेट्स हो गए, विटामिन्स हो गए, ये सारी चीज़ें आपको इस सब्जेक्ट में पढ़ने को मिलेंगी। इसके बाद नेक्स्ट है human anatomy and physiology. Human anatomy and physiology, इससे तात्पर्य है कि आपकी बॉडी के अंदर कितने ऑर्गन्स है, आपकी बॉडी कैसे बनी है, क्या-क्या फंक्शन है, क्या-क्या सिस्टम्स हैं, ये सारी चीज़ें इस सब्जेक्ट में आपको पढ़ाया जाएगा। और नेक्स्ट और लास्ट है आपका छः नंबर पर health education and community pharmacy.
हेल्थ एजुकेशन और कम्युनिटी फार्मेसी, इसमें क्या होगा, इसमें आपको जो ह्यूमन की हेल्थ है उसको इम्प्रूव करने की सारी प्रोसेस बताई जाती है। कोई डिजीज़ कंडीशन है तो उस डिजीज़ कंडीशन से कैसे बचा जा सकता है, क्या बचाव है और क्या इलाज है, ये सारी चीज़ें आपको इसमें बताई जाती हैं। तो ये तो हो गया आपका पार्ट वन, ये पूरा पार्ट वन का सिलेबस है और ये इसका टाइमिंग दे रखा है और टोटल आपका ये पार्ट वन कंप्लीट होता है। जब आप इस पार्ट का एग्ज़ाम देते हो और क्लियर करते हो सारे सेक्शन को, तब आप पार्ट टू के लिए एलिजिबल हो। पार्ट टू में क्या पढ़ना है, पार्ट टू देख लीजिए। अब हम पार्ट पार्ट टू की बात कर रहे हैं यानी सेकेंड ईयर की, तो इसमें फार्मास्यूटिक्स सेकेंड आ गया। जो हमने फर्स्ट में पढ़ा था उसके आगे का पार्ट है, उसके आगे की प्रोसेस है, थोड़ी एडवांस हो जाती है। फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री, इसमें भी थोड़ा एडवांस लेवल आ जाता है, नोमेनक्लेचर आ जाता है, ड्रग्स का स्ट्रक्चर आ जाता है। फार्माकोलॉजी एंड टॉक्सिकोलॉजी, ये एनाटॉमी के तरीके ही होता है। ह्यूमन बॉडी के बारे में हमने फर्स्ट में अध्ययन कर लिया है। अब फार्माकोलॉजी और उसकी टॉक्सिकोलॉजी, कोई भी ड्रग का उस एक्शन क्या हो रहा है और उसका रिएक्शन क्या हो रहा है, ये सारी चीज़ें पढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट है आपका फार्मास्यूटिकल जूरिस्प्रूडेंस। जूरिस्प्रूडेंस यानी कि जैसे कि हम लोग नॉर्मल भाषा में इतिहास जानते हैं, उस तरह से ये होता है जूरिस्प्रूडेंस। इसमें आपको फार्मेसी से रिलेटेड सारे एक्ट, सारे रूल्स, रेगुलेशन सारे पढ़ने पड़ते हैं। ये आपके आगे चल के काम आते हैं। आप कहीं भी जॉब करोगे या आप अपना बिजनेस करोगे तो आपको पता होना चाहिए कि कौन से रूल्स में कौन सी मेडिसिन वैलिड है, कौन सा तरीका है या कौन सा फॉर्म हमें भरना है, ये सारी चीज़ें इसमें आपको पता चल जाएंगी। नेक्स्ट आता है drug store and business management. अगर आप ड्रग स्टोर की बात करें तो ये अगर आप स्टोर या आपकी फार्मेसी रन कर रही है तो आपको अपनी ड्रग्स को कैसे स्टोर करना है और अपने बिजनेस को कैसे मैनेज करना है, ये सारी चीज़ें इसमें बताई जाती हैं। लास्ट में आता है हॉस्पिटल्स एंड क्लिनिकल फार्मेसी। तो हॉस्पिटल्स की जो फार्मेसी है उसको किस तरह से रन कराना होता है, उसमें क्या-क्या चीज़ें होती हैं, क्या प्रोसेस होती हैं, ये सारी चीज़ें आपको ये सेकंड पार्ट में पढ़ना होता है। तो आपने सेकंड पार्ट पढ़ा, ये क्लियर किया, तब आप एलिजिबल हो जाते हो नेक्स्ट स्टेप में। नेक्स्ट स्टेप आपका कौन सा है, देखिए नेक्स्ट स्टेप आता है आपका पार्ट थ्री। पार्ट थ्री यानी कि प्रैक्टिकल ट्रेनिंग। ये ट्रेनिंग होती है आपका, ये थ्री मंथ का ट्रेनिंग होता है गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में।
थ्री मंथ का ट्रेनिंग होता है गवर्नमेंट हॉस्पिटल में। आपको ये एलिजिबली, ये ज़रूरी है, कंपलसरी है ट्रेनिंग करना। गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में किस तरह के हॉस्पिटल्स आते हैं, देखिए hospitals and dispensary run by central state governments और municipal corporation, central government health scheme and employ state insurance scheme, ठीक है, इस तरह के जो कि आपके एलिजिबल होते हैं ट्रेनिंग के लिए या रिस्पॉन्सिबल होते हैं ट्रेनिंग के लिए। जब ये तीनों चीज़ें आपकी हो गई, फर्स्ट हो गया फर्स्ट पार्ट यानी part one first year, part two second year और ये थर्ड पार्ट, ये सिर्फ थ्री मंथ का होता है। ये कंप्लीट कर लिया तब आप एलिजिबल हो जाते हो एक फार्मासिस्ट बनने के लिए और आपका पीसीआई में रजिस्ट्रेशन अप्रूव हो जाता है। पीसीआई से रजिस्ट्रेशन जब अप्रूव हो जाता है तब आपको ग्रीन बुक मिलती है, वो आपकी रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट की सर्टिफिकेट होती है। इसके बाद हम बात करते हैं बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये टेबल है। इस टेबल में किस तरह से एग्ज़ाम में हम अपीयर कर सकते हैं, एग्ज़ाम में कितने नंबर्स पासिंग मार्क्स होने चाहिए जो पास करने हैं और कितने पार्ट में डिवाइड होते हैं। तो देखिए फर्स्ट ईयर में क्या है आपका, हर एक सब्जेक्ट टोटल यहाँ हंड्रेड थ्योरी का और यहाँ हंड्रेड प्रैक्टिकल का, दोनों का दे रखा है। ये टोटल आपका सिक्स हंड्रेड है, ये टोटल फाइव हंड्रेड, टोटल हो गया आपका ग्यारह सौ। फर्स्ट ईयर हो गया आपका ये कंप्लीट ग्यारह सौ में। ये ग्यारह सौ मैक्सिमम मार्क्स है, ठीक है। इसमें आप कितना ऑब्टेन करते हो ये आपके स्टडी के ऊपर डिपेंड करता है। सेकंड पार्ट की बात करें अगर हम सेकेंड ईयर में, तो थ्योरी के हंड्रेड और प्रैक्टिकल के हंड्रेड, ये टोटल आपका वन थाउजेंड, ये हो गया आपका सेकेंड ईयर। ये फर्स्ट ईयर का था आपका ग्यारह सौ और ये सेकेंड ईयर हो गया। इसमें कुछ ऐड होता है, वो गेम्स होते हैं, गेम्स ऐड होते हैं, पर ये आपके टोटल्स मार्क्स इसमें से कैरी किए जाते हैं फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के। तो टोटल आपका फार्मेसी हो गया twenty one hundred, twenty one hundred का होता है टोटल फार्मेसी आपका। तो इसमें देखिए एग्जामिनेशन और सेशनल दो पार्ट लिखा हुआ है। एग्जामिनेशन यानी कि आपका जो एग्ज़ाम होगा थ्योरी का, जो आप एग्ज़ाम अपीयर करोगे, ठीक है, वो होता है आपका एट्टी नंबर का।
और ये ट्वेंटी नंबर सेशनल मार्क्स होते हैं जो आपने मंथली एग्ज़ाम दी हैं, उसके एवरेज में आपको सेशनल मार्क्स आपकी परफॉर्मेंस के ऊपर और आपके बिहेवियर के ऊपर दिए जाते हैं। प्रैक्टिकल में भी सेम कंडीशन, आपने किस तरह से प्रैक्टिकल किया है, किस तरह से आप सीखे हैं, तो वो आप प्रैक्टिकल करते हो, जब एग्ज़ाम होता है उसका प्रैक्टिकल आप करते हो, सीखते हो, तो उसके एट्टी नंबर का होता है और ट्वेंटी नंबर्स उसमें भी आपने प्रैक्टिकल में जो आपके वाइवा होते हैं, ठीक है, या आपने कोई प्रोसेस की है या कोई प्रोजेक्ट बनाया है, कोई चार्ट्स बनाया है, ये सारी चीज़ें इस सब में इंक्लूड होके आपका टोटल दो सौ में ये आपका एक सब्जेक्ट कंप्लीट होता है। तो ये हो गया आपका किस तरह से एग्ज़ाम में हम स्कोर करते हैं, क्या क्राइटेरिया होता है स्कोर करने का। तो ये थोड़ा सा video लंबा हो गया, लेकिन इसमें जानकारी बहुत सारी थी अगर आप फार्मेसी में career बनाना चाहते हैं तो उसके लिए। तो ये video यहीं तक, इसके बाद हम बात करेंगे सिलेबस की, कौन-कौन से टॉपिक में हमें क्या-क्या पढ़ना है, नेक्स्ट video में हम बात करेंगे। अभी तक के लिए ये video यहीं पर, यहाँ तक video देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। Thank you so much.